हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। यहाँ पे ये हाफ मीटर कपड़ा है जिसका यूज़ करेंगे और ये प्योर कॉटन का है, बहुत ही पतली पतली सी प्रिंट है प्रिंट है और देखिए यहाँ से नाइन इंचेस है और यहाँ से हमें कितना कट करना है, नाइनटीन इंचेस। तो ये कॉटन का सॉफ्ट है तो ये गर्मी में बहुत ही काम आता है। नाइन बाय नाइनटीन इंचेस का हमें ये पार्ट कट करना है। देखिए यहाँ से आप कट कर लीजिए और ये दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए, मतलब दो पार्ट चाहिए हमें नाइनटीन बाय नाइन इंचेस के। अब आपको क्या करना है, यहाँ ये जो लेस है आपके पास जो भी अवेलेबल है वो अटैच कर सकती हैं। तो मैं यहाँ पे ये सिंपल सी लेस अटैच कर रही हूँ। इस तरीके से नीचे आप अटैच कर लीजिएगा। देखिए ये आप कोई भी कलर की ले सकते हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल है वो यूज़ कर लीजिए। और आपको वीडियो ज़रा सा काम का लगे, उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। तो वो दो पार्ट हमारे रेडी हो गए। उसके बाद ना हमें क्या किया, टेन इंचज़ का यहाँ पे हमने मार्क कर लिया है। ये डबल फोल्ड किया हुआ है तो हम टेन इंचज़ पे ऐसे कट लगा लेंगे। देखिए गर्मी में हम ना ऐसे छोटे बच्चे जो होते हैं उसको ऐसे लाइट कलर और इतनी इतनी छोटी छोटी प्रिंट वाले कपड़े पहनाएं तो अच्छा रहता है। तो इसे हमने एक बार फोल्ड किया, फिर देखिए क्या किया है हमने, फोर इंचज़ पे हमने यहाँ पे मार्क कर लिया, ठीक है ना। फिर आर्मोल पे हमें मार्क करना है फोर इंचज़ पे और यहाँ पे राउंड शेप दिया और टू पॉइंट फाइव इंचज़ पे यहाँ पे, और फिर हमने नीचे टू पॉइंट फाइव इंचज़ पे मार्क करके राउंड शेप दे दिया है। इसे हमें कट कर लेना है। अब आर्मोल पे हमें कट लगाना है और थोड़ा सा हाफ नीचे से मार्क करके ऐसे थोड़ा क्रॉस में कट कर लीजिए। बस ये ऊपर का हमारा रेडी है। एक लेस हम यहाँ पे अटैच कर लेंगे और इसे ऐसे धीरे धीरे फोल्ड करते हुए stitch कर लीजिए। और दूसरी पार्ट में भी हम सेम वही तरीके से फोल्ड करेंगे। फिर दोनों शोल्डर को आपको मिला लेना है और उससे पहले आपको ये जो पार्ट हमने पहले रेडी किया था वो ऐसे रफल्स कर लेनी है, देखिए इस तरीके से, ठीक है ना। और उसके बाद दोनों को मिला लीजिए। और ये छोटी छोटी प्रिंट वाले हैं ना, आप बड़े के लिए बनाओगे तो उससे भी अच्छे लगेंगे। जैसे सात साल की है, आठ साल की है, यहाँ पे ऐसे फोल्ड कर लीजिए दोनों साइड से, तो गर्मी में उससे भी बहुत ही प्रीटी अच्छा लगेगा और प्रीटी भी लगेगा ना, प्यारा प्यारा। साइड में stitch कर लीजिए। तो ये दस मिनट भी नहीं लगती है इसे बनाने में, बहुत ही झटपट से हो जाता है। सिंपल सा है, मैंने तीन साल की बेबी के लिए बनाया है, तीन से टू साल के लिए।
उसके बाद ये देखिए, ये इतना सा बच चुका था कपड़ा तो मैंने सोचा क्यों ना इसका भी दूसरा चीज़ बनाया जाए। तो क्या किया मैंने, देखिए यहाँ पे ना फोर फोल्ड करके मैंने फाइव इंचेस पे मार्क कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे ना हमें क्या करना है, थ्री इंचेस पे मार्क करना है, ऐसे देखिए, और ऐसे शेप दे दीजिए, ठीक है। ऐसे कट लगा लीजिए यहाँ से, तो ये कुछ इस तरीके से लुक आएगा। तो इसे ऐसे फोल्ड कर लीजिए, दोनों साइड आपने फोल्ड कर लिया है, ऊपर से भी आपको फोल्ड करना है। इसके बाद मैंने इलास्टिक ले ली है, तो इसका नाप बता देती हूँ, नाइन इंचेस है। दोनों नाइन इंचेस की इलास्टिक को लेना है और इसे आपको कहाँ पे अटैच करना है, तो देखिए यहाँ पे आपको अटैच करना है। धीरे धीरे खींचते जाना है इस तरीके से, और देखिए कितनी अच्छे से रफल्स आ गई। अब हम दोनों साइड में stitch करके ये देखिए सिक्सटीन इंचेस की हमने इलास्टिक ले ली है और इसे हमें पहले stitch करके सर्कल बना लेना है, ठीक है। और आपको नाप कैसे लेना है, तो आपकी बेबी का जो भी नाप है उससे वन इंचेस कम कट करें और यहाँ पे वन इंचेस ऊपर जगह छोड़ दीजिए और खींचते हुए देखिए ऐसे लगा दीजिए। तो ये हमारी अच्छी सी पेंटी बनकर रेडी हो गई छोटे बच्चों के लिए। तो दोनों आइडिया आपको कैसे लगे मुझे ज़रूर से बताना, और वीडियो पसंद आया ज़रा सा उपयोगी लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।